Welcome friends, स्वागत करते हैं आपका एक और शानदार वीडियोज़ में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं डायनाटेक की एच डी एफ सीरीज, जिसके अंदर टोटल चार एम्पलीफायर शामिल की गई हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इस एम्पलीफायर्स का करेंगे रिव्यू सभी का, उसके साथ इसकी लास्ट में प्राइस डिटेल के बारे में बात करेंगे और इन सीरीज़ के लिए बेस्ट स्पीकर से कौन सा रहने वाला है, यानी इन एम्पलीफायर पर क्या हम बेस चलाए या फिर टॉप चलाए, क्या चला सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी एम्पलीफायर हमको कुछ इस डिजाइन से देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको इसके अंदर टोटल चार मॉडल देखने को मिल जाती है, एच डी सौ एफ, एच डी पच्चीस एफ और एच डी साठ एफ और एच डी चालीस एफ। इन एम्पलीफायर पर सर फ्रेंड्स आप बेस भी चला सकते हैं और टॉप भी चला सकते हैं। तो वो हम आगे बात करेंगे कि टॉप के लिए बेस्ट कौन सी है, बेस के लिए बेस्ट कौन सी एम्पलीफायर है। यहाँ पर फ्रेंड्स एम्पलीफायर का फ्रंट लुक आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर वॉल्यूम फैक्टर दिए गए हैं दोनों चैनल के और यहाँ पर लेवल इंडिकेटर्स वगैरह दिए गए हैं और यहाँ पर पावर का स्विच देखने को मिल जाता है। यहाँ पर वेंटिलेशन भी काफ़ी अच्छा दिया गया है इन एम्पलीफायर्स के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसके बारे में और डिस्कस ना करते हुए चलिए हमारा आगे का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं इन एम्पलीफायर के स्पेसिफिकेशन की कि क्या इसका पावर आउटपुट है, कितना इसका डैम्पिंग फैक्टर है, ब्रिज आउटपुट ये हमें कितना दे देता है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं एच डी चालीस एफ की। यहाँ पर फ्रेंड्स इसका आउटपुट की बात करें तो यहाँ पर एट ओम्स के अंदर आठ सौ पचास वाट का आउटपुट, फोर ओम्स के लिए चौदह सौ पचास वाट का आउटपुट और टू ओम्स के लिए बाईस सौ वाट का आउटपुट मिल जाता है। इसका ब्रिज मोड है वो यहाँ पर एट ओम्स के लिए यहाँ पर अट्ठाईस सौ वाट और फोर ओम्स के लिए चवालीस सौ वाट का आउटपुट रहने वाला है। तो फ्रेंड्स, इस एम्पलीफायर आप टॉप चलाए तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आपको मिलेगा। अगर आप ब्रिज मोड में बेस चलाना चाहें तो भी आप चला सकते हैं। फिर बात कर रहे हैं एच डी साठ एफ की। एट ओम्स के अंदर साढ़े ग्यारह सौ वाट का आउटपुट मिल जाता है, फोर ओम्स के अंदर अठारह सौ वाट का आउटपुट और टू ओम्स के अंदर सौ सौ वाट का आउटपुट मिल जाता है। इसका ब्रिज मोड की बात करें तो एट ओम्स के अंदर तैंतीस सौ वाट का आउटपुट और फोर ओम्स के अंदर अड़तालीस सौ वाट का आउटपुट मिल जाता है। फिर बात करते हैं एच डी पच्चीस एफ की, तो इसका एट ओम्स के लिए यहाँ पर पंद्रह सौ वाट का आउटपुट रहने वाला है, फोर ओम्स के लिए यहाँ पर तेईस सौ वाट का आउटपुट रहने वाला है और टू ओम्स के अंदर छत्तीस सौ वाट का आउटपुट रहने वाला है। इसके ब्रिज मोड की बात करें तो एट ओम्स के लिए पैंतालीस वाट का आउटपुट रहने वाला है और फोर ओम्स के अंदर यहाँ पर बहत्तर सौ वाट का आउटपुट रहने वाला है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स एच डी सौ एफ की। यहाँ पर फ्रेंड्स एट ओम्स के अंदर दो हज़ार वाट का आउटपुट मिल जाता है आपको, फोर ओम्स के लिए यहाँ पर बत्तीस सौ वाट का आउटपुट मिल जाता है और टू ओम्स के अंदर ये हमें बयालीस वाट का आउटपुट दे देती है। बात करते हैं इसके ब्रिज मोड की, तो यहाँ पर एट ओम्स के अंदर चौसठ सौ वाट का आउटपुट मिल जाता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये है इन एम्पलीफायर्स का आउटपुट। अब इस आउटपुट के हिसाब से आप इन पर काफ़ी अच्छे हाई वॉट्स के बेस भी चला सकते हैं।
तो फ्रेंड्स ये हो गया इसका आउटपुट। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसके बाकी की स्पेसिफिकेशन की। सबसे पहले फ्रेंड्स बात करते हैं इसके फ्रिक्वेंसी की। तो यहाँ पर इसकी फ्रिक्वेंसी 20 से 20 के हर्ट्ज से रहने वाली है। टी एच डी इसकी 0.02% की रहने वाली है। इसका एस एन आर पच्चीस डी बी का मिल जाता है। इन सभी एम्पलीफायर के डैम्पिंग फैक्टर की बात करें तो तेरह सौ का डैम्पिंग फैक्टर मिल जाता है। स्लेव रेट वो यहाँ पर 20 वोल्ट का रहने वाला है। इनपुट सेंसिटिविटी है वो यहाँ पर सिलेक्टेबल है। फिर फ्रेंड्स बात करते हैं एम्पलीफायर के साइज़ की। तो यहाँ पर आप एम्पलीफायर की साइज़ देख सकते हो और यहाँ पर इन सभी एम्पलीफायर का हमें वेट मिल जाता है। तो फ्रेंड्स ये हो गए हमारे एम्पलीफायर के स्पेसिफिकेशन। अब बात करते हैं फ्रेंड्स हमारे इस एम्पलीफायर के सजेस्टिंग स्पीकर की। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं एच डी चालीस एफ की। तो फ्रेंड्स इसके लिए आप टॉप ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। आप यहाँ पर बारह सौ वाट तक का टॉप या चौदह सौ वाट तक का टॉप आप ले सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आप बेस चलाना चाहें तो इस एम्पलीफायर पर आप ब्रिज मोड के अंदर बेस चला सकते हैं, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। फिर फ्रेंड्स बात करते हैं एच डी साठ एफ की। तो फ्रेंड्स इसके लिए आप एट ओम्स के लिए यहाँ पे यहाँ पर हज़ार वाट के स्पीकर ले सकते हो। फोर ओम्स के अंदर आप इस पर ज़्यादा से ज़्यादा आठ सौ वाट का सबवूफर ले सकते हो, जिससे आपको अच्छा साउंड मिलेगा, साउंड की क्लियरिटी भी रहेगी। क्योंकि यहाँ पर ये हमारा फोर ओम्स के अंदर अठारह सौ वाट का दे रही है, तो आप आठ सौ वाट का भी सबवूफर ले सकते हैं या नौ सौ वाट का मैक्सिमम ले सकते हो। फिर बात करते हैं एच डी एच एफ की। उसके लिए फ्रेंड्स आप एट ओम्स के अंदर पंद्रह सौ वाट का स्पीकर ले सकते हो। यहाँ पर आप फ्रेंड्स पी ऑडियो के स्पीकर ले सकते हो, जी एस टी पंद्रह सौ ले सकते हो। यहाँ पर काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा आपको। उसके अलावा आप आहूजा का ले सकते हो, यहाँ पर तेरह सौ वाट का सबवूफर। और फोर ओम्स की बात करें तो फोर ओम्स के लिए फ्रेंड्स आप यहाँ पर स्टूडियो मास्टर के ग्यारह सौ वाट का ले सकते हो, या फिर आप पी ऑडियो का हज़ार वाट तक का ले सकते हो। उसके अलावा पी ऑडियो का बारह सौ वाट का एस पावर वाले स्पीकर ले सकते हो, जो आपका काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन बैठेगा इस एम्पलीफायर के साथ में। फिर बात करते हैं फ्रेंड्स एच डी सौ एफ की। तो उसके लिए फ्रेंड्स आप एट ओम्स के अंदर दो हज़ार वाट का मैक्सिमम स्पीकर ले सकते हैं। यहाँ पर आप स्वीटॉन का ले सकते हैं, पी ऑडियो का ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा है यहाँ पर मिलेगा। और यहाँ पर फोर ओम्स की बात करें तो यहाँ पर फोर ओम्स के अंदर आप सोलह सौ वाट के स्पीकर लेकर आप इसको कॉम्बिनेशन चला सकते हैं। यहाँ पर आप उसके लिए यहाँ पर फ्रेंड पी ऑडियो का आप ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा स्पीकर है, जी एस टी सत्रह सौ यहाँ पर आप ले सकते हो। उसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर आप स्टूडियो मास्टर का भी पंद्रह सौ वाट का सबवूफर ले सकते हो फोर ओम्स के लिए। तो फ्रेंड्स ये है इसके सजेस्टिंग स्पीकर। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसके प्राइस की। तो फ्रेंड्स प्राइस है यहाँ पर फिक्स रहती नहीं है, लेकिन फ्रेंड्स इसके अप्रोक्स प्राइस है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं चारों एम्पलीफायर की। तो यहाँ पर मार्केट से हिसाब से अलग अलग और टाइमिंग के हिसाब से अलग अलग प्राइस रहती है, प्राइस फिक्स रहती नहीं है। 2020 के अंदर मार्केट बहुत डाउन था, यहाँ पर जो हमको सात छः हज़ार वाट की एम्पलीफायर थी वो भी चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार के आसपास मिल जाती है। और आज के मार्केट रेट के हिसाब से उस एम्पलीफायर की रेट पचपन हज़ार तक पहुंच गई है। तो फ्रेंड्स उसके हिसाब से यहाँ पर प्राइस फिक्स रहती नहीं है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप अप्रोक्स प्राइस यहाँ पर आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं हमारे अगले नेक्स्ट वीडियो में।